नई दिल्ली लोकसभा उपचुनाव में मिली हार के बाद बीजेपी के लिए एक और बुरी खबर आई है। उत्तर प्रदेश के योगी सरकार के कैबिनेट मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य के दामाद नवल किशोर आज समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए। नवल किशोर ने सपा मुख्यालय पर पार्टी अध्यक्ष और यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव की मौजूदगी में सपा का दामन थामा। इस मौके पर उन्होंने अखिलेश यादव को भगवान बुधवार की प्रतिमा भी भेंट की और उपचुनाव में मिली शानदार जीत की बधाई दी। इस मौके पर अखिलेश यादव ने कहा, यह हमारी पार्टी में आ रहे हैं, मगर हम इनको यहाँ नहीं बल्कि सभा में शामिल कराएँगे। इन परिणामों से यूपी को एक फायदा जरूर हुआ है। उत्तर प्रदेश के सीएम अब विकास की दिशा में जाने लगे हैं। हम तो पहले ही कहते थे कि यूपी को विकास के रास्ते पे ले जाओगे तो ज्यादा फायदा होगा। अब तमाम विकास के कार्यों में रुचि लेने लगे हैं। उन्होंने आगे कहा, बीटीसी अभ्यर्थियों को कम से कम रोजगार तो दें, उन्हें अभी तक नियुक्ति पत्र नहीं दिए गए हैं। ये भर्तियां हमारी सरकार ने की थी, शायद यही कारण है कि इन्हें नियुक्ति पत्र योगी सरकार नहीं दे रही है। सरकार के एक साल 11 मार्च को पूरे हो गए थे और जनता ने 11 मार्च को ही भाजपा को गिफ्ट दे दिया। आपको बता दें कि उपचुनाव नतीजों से ठीक पहले सपा के बड़े नेता नरेश अग्रवाल ने बीजेपी ज्वाइन कर ली थी। नरेश अग्रवाल ने राज्यसभा न भेजे जाने से नाराज होकर ये कदम उठाया था।